नमस्कार साथियों भारतिय रेल का हमारे जीवन पे हमारी अर्थ वेवस्ता पर एक बहुत बड़ा गहरा प्रभाव है और इसी कारण से 2017 के पूरू हम रेल बजट को एक सेपरेट बजट के रूप में संसद में पेश भी करते थे और संसद से पास भी करवाते थे 2017 में रेल बजट का विले आम बजट में कर दिया गया आज उसका अबजेक्टिव समझ में आ रहा है देश को कि ऐसा क्यों किया गया उसका करने का कारण ये था कि सरकार की मन्शा रेलवे का निजी करण करने की थी आज उसी संदर्ब में मैं अपने तीन पॉइंट सरकार से पूछना चाता हूँ अपने तीन सवालों का उक्तर जानना चाता हूँ मेरा पहला सवाल है कि ऑपरेटिंग रेशियो का आर्थ है कि 100 रुपे के इंकम पर रेलवे का खर्चा किता है जो 2013-14 पे 87.8 था वो आज बढ़के 120 क्यों हो गया क्यों है ये ऑपरेटिंग रेशियो में व्रद्धी हुई क्या सरकार इसका जवाब दे सकती है मेरा दूसरा प्रश्ण ये है कि देश में टोटल 68,000 किलोमीटर का रेलवे नेटवर्क है और उस 68,000 किलोमीटर के 50% में देश की 96% ट्रेने गुड्स एज वेल एस पैसेंजर उस पे दोड़ती है और उसी नेटवर्क पर ये 151 निजी ट्रेने भी दोड़ेगी तो उससे होगा क्या कि जो निजी ट्रेने है उनको प्रायोरिटी दी जाएगी और जो भारतीय रेलवे की ट्रेने है जिसमें आप हम और हम जैसे करोडों लोग सफर करेंगे वो स्टेशनों पर खड़ी वी आपको मिले गए और नंबर तीसरा मेरा सवाल है और बहुत मेट्यपूण सवाल है कि जहां पर आज मेट्यपूण स्टेशन है जैसे पटनाहों राची ओ जैपूर हो ताटानगर हो यह इस्टेशन भारत के करदाताओं के पैसों से उसका निर्माण हुआ है भारत के किसान वहारों ने जो railway track है वह जमीन मुफ्त में railway को दिती अगर सरकार नीजी ट्रेने चलाना भी चाती है तो नीजी station भी बना ले और नीजी track भी लगा ले यह कृदाता हो के पैसो के track पर नीजी ट्रेने चलाने पर आमादा क्यों है देश आपसे ये तीन सवालों का जवाब चाहता है बहुत बहुत धन्यों